कि अज़र पढ़ने वाले हैं डीबीमेस के अंदर एक और दूसरी रिकवरी टिखनीक जिसका नाम है शाडव बेजिंग ठीक है अब शाडव पेजिंग क्या है शाडव पेजिंग शाडव कॉपी और यह लॉग बेस रिकवरी तीनों एक ही काम करते तीनों क्या करते हैं बीच में अगर अटक रहा है तो मैं कम से कम पुराने वाले स्टेट तर पहुँच सब्गों ठीक है तो यह अटामल सेटी हो गया दियुराबिल्टी मतलब अभी कोई भी फेलियर हो तो फेलियर सर्वाइब कर रहा ना इसले वाले शाडव कॉपी टिखनीक का यह कैसे शाडव पेजिंग में require few disk access then log base method अभी इसमें कहा था log base method में आपने बहुत सारा time waste कर रहे थे ठीक है यहाँ पे अपना time भी save होगा यह कैसे होगा वो पता चलेगा आगे the database is partitioned into some number of fixed length blocks which are referred to as pages इसमें आपने क्या रहते है database को अलग-अलग pages में segment करते है ठीक है जो fixed length ही होते है फिर आप आपने zoom करते हैं कि n pages है number from 1 to n ठीक है अब यह जो n pages आणा इनको अपने memory में कैसे भी store कर रखा ठीक है कुछ भी कहीं पे लिए है but उससो एक way होगा कि अपन एक उसको एक index होगा जैसे मलब I th value के लिए मलब हर I th value के लिए मेरेको एक I index पर चाना है तो ये मलब ये कैसे implement होता है इसके लिए अपने page table बनाते है ठीक है एक table बनाते है जिसमें अपने सारे pages का record होगा ठीक है तो कैसे होगा वो जो page table के अंदर की जो भी entry होगी न वो हर एक entry एक pointer रहेगी page disk महला जो अपना main database है वो एक disk पे होगा ठीक है and यह माला जो अपने जो page table बनाई हो उसके अंदर जितनी भी entries होगी वो उस page को जो disk पे है उसको point करेगी ठीक है पॉसरे से कैसे connected है वो अपने मालब एक जो अपना currently रहेगा वो कैसे connected ठीक है फिर एक transaction होगा उसके बाद कुछ connections में change होगा ठीक है तो जो original वाला table है जो हमेशा मालब जिसको कभी touch नहीं करते है वो होता है shadow-based table दो टेबल बनाने होते है इस में अपने को ठीक है की idea यह है कि दो टेबल बनाएंगे एक table में अलग mapping होगा दूसरे table में अलग mapping होगा तो जो पहले वाला table है जिसमें हम कुछ भी change नहीं करने वाले है उसको अपन बोलते है shadow-based table ठीक है उसके बाद क्या होगा कै हम चेक करेंगे कि जो current-page table है अपना मैंच करा ही है क्या-क्यमा सब्सकरना चेह उसको कि हमारा atomicity था वह maintain होना चाहिए और अपना consistent state में होना चीह database पूला है मैं ऐसा नहीं होना चाहिए कि shadow-based table में एकदम मास था मेरा database मैं कोई transition run किया उसके बाद current-based table एकदम त्रिडावडा हो गया मेरा या फिर inconsistent state में है database के और उसको मैं consider कर रहा हूँ तो उसको मैं consider ना करूँ मैं पीछे वाँपस आसब हूँ इसलिए मेरा पास एक shadow-based table होता है जो कभी हम change नहीं करते जो को हम चूलते ही नहीं है ठीक है और अगर successfully हो गया comment हो गया and वो current-based table भी मेरा consistent state में है database तो मैं क्या करूँगा जो shadow-based table थी मेरी वो अब change हो जाएगी current-based table मतला हम जो मेरा current-based table था जो updated वाला है मेरा table उसको मैं क्या करूँगा जो पक्का वाला था जो मेरा original वाला था जैसे shadow-based तो अगले बाट अगले transition के लिए ये मेरा shadow-based table बन जाएगा तो अभी ये एक बनाया होगा क्या है ये demonstration बोल सकते इसको ठीक है मैंने database लिया उसको fragment मतलब अलग-अलग pages में डिवाइड किया उसको मैंने यहा पे store कर रहा है ठीक है अब ये था मेरा shadow-based table जब transition शुरू होता है shadow-based table और current-based table दोनो same होता है same-to-same copy बनती है इसकी इसलिसका नाम है shadow-paging पहले-paging किया आपन है फिर उसके पात उसका एक table बनाया उस table को same table रखते है हम लोग current table जो अभी यहाँ पे change लिख रहा ठीक है यहाँ पे mapping change लिख रही है 1-2-3-4-1-2-8 के लिए but जब transition शुरू होता है तो यह same रहता है अब यहाँ पे हम क्या करेंगे कि यह same था फिर इसके बाद को यह transition run हुआ उस transition है mapping change करते है यह current table था यहाँ पे changes perform हुए अब यह change हो चुक है तो अब हम चेक करेंगे कि यह जो table था मेरा है यह मेरा consistent state में है अगर नहीं है तो मैं जो transition था वो transition पूरा rollback दिखाऊंगा इसको भूल जाऊंगा और मेरा shadow page table था वही मेरा consider होगा फिर से जब मेरा नहा transition आएगा इसी की same copy बनाऊँगा अगर consistent state में है अगर यह current table है transition के end पे वो consistent state में आता है तो next transaction के लिए यह वाला जो मेरा outdated table था यह चला जाएगा यह as a shadow page table consider होगा समझ मैं तो अभी इसमें क्या था कि हमने same copy पहले paging किया same copy बनाई दूसरी copy अगर अच्छी है suitable है तो हमने उसको consider किया वरना हम पुरानी वाली copy पे आगए तो इससे अपना जो recovery था वो maintained हो गया अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करो शेर करो अपने उसको के साथ जो अपनी तरह लास्मेंट पर पड़ते हैं चानल को सब्सक्राइब नहीं क्या तो सब्सक्राइब करो और नोट्स के देटेल इस्क्रिफूंब्स में दी गया है तो आप देख सकते हों के नोट्स वहाँ से कैसे लेने हैं और आप हमारी वेबसाइट भी देख सकते हो www.lastmomentdivision.com वहाँ पर भी बहुत सारी कॉर्से हैं और अल्ट बेस्ट पर एग्जाम्स थैंक यू सो मच, वाव अनाइस दे और, पर आप अल्ट बहुत सारी कॉर्से को